हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का हिंदी मीडियम के इस नंबर वन चैनल SHUBHAM CLASSES पर जोरदार स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, बहुत बच्चों का कहना था कि सर प्रायिकता पढ़ा दीजिए, प्रायिकता पढ़ा दीजिए। तो लीजिए, आपके कहने पर, आप सभी की फरमाइश पर मैंने आज अपने भंडारे में प्रायिकता शुरू किया है, जो कि चैप्टर नंबर थर्टीन होता है। और प्रायिकता में देखिए, हम चीज़ों को तभी सीख पाएंगे जब हम बेसिक चीज़ें जान पाएँ, ठीक है। क्लास टेंथ से ही आपको प्रायिकता पढ़ाया जाता है, क्लास नाइन्थ में भी, क्लास टेंथ में भी थोड़ा सा है, क्लास, क्लास एलेवेंथ में भी है, class 12th में थोड़ा सा ज़्यादा है, ठीक है। लेकिन प्रायिकता की खास बात यह है कि आप डायरेक्ट नहीं सीख पाएंगे जब तक बेसिक चीज़ें नहीं हैं। तो आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उन्हीं बच्चों को प्रायिकता समझ में आएगा जो आज का क्लास अटेंड करेंगे। तो मैं सारे बच्चों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो बच्चे पूरा समझना चाहते हैं प्रायिकता, वाकई में उनके अंदर ये जज्बा है कि मुझे प्रायिकता समझना ही समझना है, तो पू-, आज का पूरा क्लास शुरू से लेकर आखिरी तक एक एक शब्द पे ध्यान दीजिएगा। आज हम डिस्कस करेंगे कि ताश के पत्तों में कितने, जो ताश के पत्ते होते हैं उसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं, और जब हम किसी पासे को उछालते हैं, ठीक है, तो क्या-क्या संभावनाएं होती हैं। दो पासे को एक साथ उछाला जाए, तीन पासे को एक साथ उछाला जाए, या दो पासे को अलग-अलग टाइम में उछाला जाए, तो क्या-क्या चीज़ें होती हैं, वहाँ से सवाल कैसे बनते हैं, आ, परस्पर स्वतंत्र घटनाएं क्या होती हैं, अपवर्जी घटनाएं क्या होती हैं, सारी चीज़ें, अनुकूल परिस्थितियाँ, प्रतिकूल, मतलब आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए, प्रायिकता की बात हम करें तो आपके जो बोर्ड एग्जाम में है दस नंबर का इसका कंट्रीब्यूशन है। एक क्वेश्चन प्रायिकता में एक नंबर में भी आता है, एक दो नंबर में भी आता है, और एक आध क्वेश्चन पाँच नंबर में घुमा फिरा के दस नंबर आपका कहीं नहीं गया है। कुछ तो डायरेक्ट फार्मूले पर आए हुए हैं, ठीक है। तो बड़ी खुशी की बात है कि अगर फार्मूले पर डायरेक्ट आए गए तो आप कर ले जाएंगे। तो आइए इस वीडियो में करीब करीब से करीब आप कम से कम जो है दो हज़ार लाइक होना चाहिए, ठीक है, प्रायिकता। और कल हमने सारे बच्चों से कमेंट मांगा था, तो सभी बच्चों का अलग-अलग वो आया है कमेंट कि सर मुझे इसमें प्रॉब्लम है, मुझे इसमें प्रॉब्लम है। लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो थ्री डी की बात सबसे ज़्यादा हुई है, ठीक है, और भी चैप्टर हैं, लेकिन जो चीज़ हम पढ़ा दिए उसको देखते ही नहीं प्लेलिस्ट में जाके, उसी चीज़ को बार-बार पढ़ने के लिए कहते हैं। कुछ नया चीज़ सीखिए, ठीक है। अभी जब तक टाइम टेबल नहीं आया तब तक हम प्रायिकता ख़त्म कर देंगे। तेरह दशमलव एक के सवालों को पहले हल करेंगे, वहाँ पे कंडीशनल प्रोबेबिलिटी के बारे में हम लोग समझेंगे। सबसे पहले आइए शुरू करते हैं कि यादृच्छिक परीक्षण क्या होता है, रैंडम एक्सपेरिमेंट क्या होता है। पहली बात तो प्रायिकता का जो मोटी मोटा कॉन्सेप्ट ये होता है कि किसी काम को हम जब कर रहे हैं तो उस कार्य के होने की संभावना को ही हम गणित के भाषा में प्रायिकता कहते हैं। जैसे कि बात हम करें कि आप बोर्ड एग्ज़ाम देने वाले हैं, आपका नब्बे परसेंट आने की संभावना क्या है, ठीक है। तो ये जहाँ संभावना की बात आ जाए, जहाँ पे आप कोई चीज़ फिक्स ना हो कि ये चीज़ होगा या नहीं होगा, कितना परसेंटेज चांस है, तो वहाँ पे प्रायिकता की बात होती है, ठीक है। जहाँ पे कोई चीज़ श्योर ना हो। अगर आपको एकदम श्योर है कि आपका नब्बे प्लस आएगा तो वहाँ प्रायिकता की बात ही नहीं होगी, यानी प्रायिकता की भाषा में कहेंगे हंड्रेड परसेंट चांस है, प्रायिकता में बोलेंगे वन, ठीक है, यानी आपके जो नब्बे प्लस आने के चांसेस है वो वन है। वन को हम प्रायिकता में कन्वर्ट कर देंगे, अब परसेंटेज की बात करेंगे तो हंड्रेड परसेंट की बात होगी, ठीक है। ये तो होगी थोड़ा सा व्यवहारिक बातें, लेकिन आप सभी को पहले इन सारे टर्म से हम जो जो अब आज बताने वाले हैं, पहले ये सारे टर्मिनोलॉजी जानेंगे तभी प्रायिकता के सवाल थोड़ा बहुत आप कर पाएंगे। अगर ये सारी चीज़ें नहीं जानेंगे तो बहुत मुश्किल। आइए शुरू करते हैं। यादृच्छिक परीक्षण क्या होता है? देखिए, ऐसे एक्सपेरिमेंट जिसके परिणामों के बारे में आपको कतई जानकारी ना हो, ठीक है। अगर हम सिक्का उछालते हैं तो हेड आए या टेल आए, इसकी कोई गारंटी नहीं, हमको पता ही नहीं होता है कि क्या आएगा, क्या आउटकम आएगा, ठीक है, क्या परिणाम होंगे। तो ऐसे सारे एक्सपेरिमेंट जिसके परिणाम के बारे में आपको जानकारी ना हो, रैंडम एक्सपेरिमेंट कहलाते हैं। समझ में आ गया? इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। कभी कोई पूछ दे, देखिए समझ लीजिए, प्रायिकता पूरी जीवन भर कभी नहीं भूलेगा। आपके घर में अगर कोई छोटा भाई बहन कोई भी हो, नाइन्थ में पढ़ा हो, टेंथ में पढ़ा हो, इलेवेंथ में, आप समझा देंगे, पढ़ा देंगे उसे, ठीक है। रैंडम एक्सपेरिमेंट समझ में आ गया। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चा, प्रतिदर्श समष्टि यानी कि सैंपल स्पेस, सारा का सारा जो खेल है, जो प्रोबेबिलिटी है, इसी के इर्द गिर्द घूमता है। अगर आप किसी भी घटना के प्रतिदर्श समष्टि यानी सैंपल स्पेस बनाना सीख गए हैं तो मैं बता दूं कि आपकी प्रायिकता ख़त्म हो गई और यहीं से बात बन जाता है। सैंपल स्पेस क्या होता है, अगर आप इसी भाषा में हम कहें कि अगर दो सिक्के उछाले जा रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, सैंपल स्पेस क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी घटना के सैंपल स्पेस को बनाना किसी इवेंट्स के बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है ये शब्द, ठीक है। इसको एस से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। और सिंपल आसान भाषा में कहें तो जो प्रतिदर्श सैंपल स्पेस होता है, प्रतिदर्श समष्टि होता है, वो एक समुच्चय होता है बच्चा, और समुच्चय होगा तो उसमें एलिमेंट भी होंगे, और एलिमेंट ही क्या होते हैं, वो घटना को रिप्रेजेंट करता है, इवेंट को रिप्रेजेंट करता है। अभी आपको नहीं समझ में आ रहा हो कि हम क्या कहना चाह रहे हैं। दो हज़ार लाइक होना चाहिए आज की आज की वीडियो में, बहुत अच्छे से प्रायिकता हम बताएंगे, लेकिन आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ लीजिएगा, ठीक है। अगर हम दो सिक्के उछाल रहे हैं ना, ठीक है, दो सिक्के एक साथ, एक सिक्का ये है, एक साथ एक सिक्का ये है, एक साथ, देखिए दो चीज़ें होती हैं, दो सिक्के अलग अलग टाइम में उछाले जाएं, चाहे एक साथ, ठीक है, चाहे एक सिक्का को दो बार उछाला जाए या दो अलग अलग सिक्के को एक ही साथ उछाला जाए, बात एक ही होती है। समझ में आया हम क्या कहना चाह रहे हैं? तो यहाँ पे दो सिक्का है, एक सिक्का यहाँ पे पहला है, दूसरा है। तो अगर आप दोनों सिक्कों के एक साथ उछाल रहे हैं तो क्या क्या पॉसिबिलिटी है उसको रिप्रेजेंट करना है, ठीक है। तो एक तो हो सकता है दोनों पे हेड आ जाए, पहले पे हेड आए दूसरे पे हेड आ जाए, ठीक है, पहले पे हेड आए दूसरे पे टेल आ जाए, ठीक है, या पहले पे टेल आए दूसरे पे हेड आ जाए, पॉसिबिलिटी है ना, और या तो दोनों टेल आ जाए। देखिए ये सारे, ये जो दोनों एक्सपेरिमेंट हैं ये हमारे रेंडम एक्सपेरिमेंट कहलाएंगे, क्योंकि हमें पता ही नहीं है कि क्या चीज़ आने वाला है, और जहाँ पे परिणाम के बारे में हमको न पता हो वही हमारा जो है रेंडम एक्सपेरिमेंट कहलाता है, ठीक है। तो ये जो है बच्चा, ये सिंपल स्पेस अगर साफ-साफ शब्दों में कहें कि कोई इवेंट्स, कोई भी आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो क्या-क्या चीज़ें आने की संभावना है, उसको हम एक वे, क्या ना, क्या कहते हैं भाई इसको, समुच्चय के रूप में रिप्रेजेंट कर पाएँ, तो वही हमारा क्या कहलाता है, सिंपल स्पेस। तो सिंपल स्पेस सिंपली एक क्या होता है, समुच्चय होता है, जो कि किसी घटना के क्या-क्या संभावनाएं होती हैं उसको रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। और ये इसके, इसमें कितने एलिमेंट हुए, चार एलिमेंट हुए, ठीक है। तो ये अपने आप में यहाँ पे एक तरह से कह सकते हैं, अगर इंडिविजुअल बात करें तो ये एक इवेंट हुआ, एक घटना हुआ, सैंपल स्पेस का एक घटना कहलाएगा। एक जो पॉइंट है, जो अवयव है, इस सैंपल स्पेस एस का एक क्या कहलाएगा, इवेंट कहलाएगा, घटना, ठीक है। क्लियर हुआ इसमें सैंपल स्पेस। और सैंपल स्पेस बनाना बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है। अभी ना आपको नहीं समझ में आ रहा होगा हम जो बातें कहने वाले हैं। एक सैंपल स्पेस चलिए बनाइए, अभी एक क्वेश्चन आपको दे रहे हैं, सैंपल स्पेस बनाना अगर आपको आ गया तो सारी बातें खत्म हो जाएगी इसे, ठीक है। एक क्वेश्चन आपको कराते हैं। चलिए क्वेश्चन है बच्चा आपके सामने दिख रहा है, समझ लीजिए अच्छे से, पूरे जीवन भर काम आएगा। दो चार दिन का समय लेके इसको दस नंबर हम लोग क्लियर ही कर दें। एक बैग है बच्चा, इसमें चार गेंदे हैं, रेड है, ब्लैक है, वाइट है, येलो है, चार गेंदे हैं अलग अलग रंगों की। किसी ने कहा या हमें कहें कि बच्चा आप दो इसमें गेंदें निकालनी है, ठीक है। तो दो गेंदें निकालने का आप क्या बनाना है, आपको सैंपल स्पेस बनाना है। तो सिंपल सी चीज़ है, चार गेंदें हैं इसमें, समझिएगा। तो सैंपल स्पेस क्या बनेगा, ठीक है, बताइए क्या क्या हो सकता है, सभी लोग बताएं। इसमें चार गेंदें हैं, दो निकालना है तो क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है। आप सभी लोग इस बात को, आप कोई भी चीज़ रिपीट करेगा उसे एक बार लिखा जाएगा, ठीक है। चलिए सब लोग इसको बनाएं, सभी लोग सैंपल स्पेस बनाएं। एस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये।
चलिए आई होप आप समझ गए होंगे हम क्या कहना चाह रहे हैं। देखिए पहली बात निकालेंगे तो या तो रेड, रेड ब्लैक हो सकता है, चलिए रेड ब्लैक हो सकता है गेंद, क्लियर हुआ, या हो सकता है कि रेड वाइट हो जाए। सिंपल स्पेस, दो गेंदें निकाल रहे हैं आप इसमें से, इस बैग में से, आपको पता ही नहीं है, दो, ये बैग पैक है, अगर देख के लिए <clears throat> देख के निकालना हो, हम कहें आपको कि रेड और ब्लैक निकालो तो देख के तो निकाल लेंगे, ये रैंडम एक्सपेरिमेंट है, इसके हमको पता नहीं है, हाथ डाल के निकाल रहे हैं, ठीक है, अट रैंडम, यानी दो गेंद निकालना है। इसका सिंपल स्पेस देखिए, भले आप पहले से पढ़ते आए हैं, लेकिन हम ये मान के अगर पढ़ाएं आपको कि आपको पहले से चीज़ें आती हैं तो कहीं नहीं कहीं पढ़ाने में डिफेक्ट आ जाएगा, ठीक है। हम शून्य से लेके चलते हैं, फिर धीरे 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 करते करते आपका पूरा एक्सरसाइज तेरह दशमलव एक, तेरह दशमलव दो और तेरह दशमलव तीन, तीन एक्सरसाइज पढ़ना है बच्चा, ठीक है। दस नंबर कहीं नहीं गया। रेड और वाइट हो सकता है बच्चा, ठीक है, या रेड येलो, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। रेड के साथ कॉम्बिनेशन हो गया, कोई भी रिपीट नहीं कर रहा है। अब क्या हो सकता है, ब्लैक और वाइट हो सकता है, ठीक है, और या तो ब्लैक येलो हो सकता है, ठीक है। अगर हम फिर क्या बता सकते हैं, ब्लैक और येलो हो सकता है, क्लियर हुआ। अगर कोई ये कहे कि ब्लैक वाइट वाला जो कॉम्बिनेशन बनाए हैं ब्लैक वाइट, और इसको पहले स्थान पे कोई वाइट ब्लैक कर दे तो एक का बात हुआ, गेंद है ना, अरे ब्लैक वाइट गेंद कहें या वाइट ब्लैक, एक का बात हुआ, ठीक है, थैले में तो ये चीज़ एक होगा, ये अगर इसको वाइट ब्लैक कहें या ये चीज़ सेम होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा सैंपल स्पेस तैयार हो रहा है उसमें कितने एलिमेंट हो रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, छः एलिमेंट तैयार हो रहे हैं। ये हमारा सैंपल स्पेस कहलाएगा। ये जो हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, दो गेंद अट रैंडम निकाल रहे हैं चार गेंदों में से, तो इसके जो सैंपल स्पेस होंगे, ठीक है। अब यहीं से सैंपल स्पेस से ही हमारे सारे सवाल बनेंगे। किसी घटनाओं के बारे में जो हम लोग डिस्कस करेंगे वो सारा सारा खेल इसी सैंपल स्पेस से आएगा। इस सैंपल स्पेस, स्पेस में जितने भी सारे एलिमेंट हैं वो एक घटना को रिप्रेजेंट करता है, एक इवेंट को रिप्रेजेंट करता है। रेड वाइट रेड येलो आना एक इवेंट है, एक घटना है, ठीक है, एक घटना है, क्लियर हुआ, एक इवेंट्स को रिप्रेजेंट करता है, क्लियर हुआ। अभी आपको लग रहा है यार सर ये सब सारी चीज़ें क्यों बता रहे हैं, सबका यूज है, बहुत ले, ले, लंबी क्लास नहीं होगी, लेकिन फिर भी इतना होगा कि पूरा प्रायिकता का जो आ, कह सकते हैं भूमिका हम बना देंगे, बाकी सवालें, सवाल जो है आप बहुत अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए, सबसे ज़्यादा जो सवाल आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं वो है ताश के पत्ते से और साथ में जो हमारा पासा है, ठीक है, ये दोनों चीज़ों से सवाल बहुत ज़्यादा पूछते हैं। और पासा वाला जो क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ताश के पत्तों के बारे में थोड़ा सा जानकारी रख लेते हैं, तभी आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। ज़रा ताश के पत्तों के बारे में समझते हैं।
चलिए बच्चों, आप सभी जितने बच्चे लाइव देख रहे हैं, पहले वीडियो को शेयर कर दें, हर हर बच्चों तक पहुंचा दीजिए, ठीक है। आपसे सभी से रिक्वेस्ट है। ताश के पत्तों के बारे में थोड़ी सी जानकारी रख लेते हैं, सवाल यहाँ से बहुत बनते हैं। आप डायरेक्ट जो बच्चे पहले से जानते हैं, कभी ताश देखे होंगे तो वो सीख जाएंगे। आ, हम आपको कल ताश दिखा देंगे, ठीक है। पहले समझ लेते हैं, इसमें ताश के पत्तों के बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। टोटल जो बच्चा, टोटल जो पत्ते होते हैं इसमें होते हैं 52, ठीक है, 52 में, और ये पूरा बावन पत्ता चार हिस्सों में बटा होता है, ठीक है। समझिएगा, यहाँ से सवाल बहुत बनते हैं। पहला हिस्सा ये, दूसरा हिस्सा, ठीक है, तीसरा और चौथा। जो यहाँ पे फर्स्ट, सेकेंड, ठीक है, यहाँ पे थर्ड और यहाँ पे फोर्थ। देखिए सवाल कैसे बनेंगे। और जो सैंपल स्पेस जब बनाने की बारी आएगी तो वहाँ पे अगर इन सब चीज़ों के बारे में नहीं जानते हैं तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। पहला अगर हम बात करें तो हुकुम होता है, ठीक है, हुकुम। हर पत्ता तेरह तेरह होते हैं, ठीक है, चार हिस्सों में बटा है, बावन पत्ते हैं, तो तेरह ये, तेरह ये, तेरह ये, तेरह। हुकुम को क्या इंग्लिश में बोलते हैं भाई? हुकुम को बोलते हैं स्पेड्स। और चिड़ी, ठीक है, इंग्लिश में जान लीजिए क्या जानेंगे, लेकिन जो बच्चे सीबीएसई बोर्ड के हैं, जो इंग्लिश मीडियम से, उनको भी बता देते हैं। हुकुम को बोलते हैं स्पेड्स, ठीक है, इंग्लिश में यहाँ पे हो जाएगा स्पेड्स। चिड़ी को बोलते हैं, क्या बोलते हैं भाई इंग्लिश में? क्लब्स, ठीक है, क्लब। हुकुम और चिड़ी का जो रंग होता है ना बच्चा, वो होता है ब्लैक, ब्लैक। तेरह पत्ते, तेरह पत्ते, ठीक है। छब्बीस पत्ते जो हैं पूरे बावन पत्तों में छब्बीस पत्ते जो हमारे ब्लैक होते हैं, ठीक है। यहाँ से भी सवाल बना है। उसके बाद आता है बच्चा पान। पान को इंग्लिश में बोलते हैं हर्ट, ठीक है। हर्ट इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसका जो आकार शेप होता है, अगर आप देखेंगे तो हर्ट जैसा ही होता है, ठीक है, इस तरह से होता है। चिड़ी का जो शेप होता है बच्चा, अगर आप कभी देखेंगे इस तरह से, ठीक है, इस तरह से रहता है। अगर आप कभी ताश का पत्ता देखेंगे, क्लियर है, जाके देखिएगा आज, मांग लीजिएगा अगल बगल जो खेलते होंगे। हुकुम जो होता है, ये दिल को थोड़ा सा पलट देंगे, इसको ऊपर कर देंगे, कैसा हुकुम होता है भाई? हाँ, ये थोड़ा दिल को पलट देंगे, इस तरह से होता है, ठीक है, ये इस तरह से होता है। इसके बाद आता है ईट। ईट को क्या बोलते हैं भाई? स्पेड्स हो गया, क्लब हो गया, हर्ट हो गया, और आता है ईट को क्या बोलते हैं इंग्लिश में जान लीजिए, बाकी हिंदी में तो ईट को बोलते हैं डायमंड इंग्लिश में, ठीक है। आप हिंदी में ही समझ लें, कोई ज़्यादा। और इसका जो शेप होता है इस तरह से होता है, ईटा टाइप का बनता है।
क्लियर हुआ? और पान और ईंट का जो पत्ता होता है बच्चा रेड कलर होता है, ठीक है। पान का भी कलर, खाई के पान बनारस वाला पान खाने के बाद जो है लोगों का मुंह रंग लाल ही हो जाता है। ईंट का भी रंग अमूमन देखते होंगे तो रेड कलर होता है, वहीं से आया है, ठीक है। तो ये हो गया 26, तो 26 पत्ता जो हो गया रेड हो गया बच्चा, ठीक है। और ये 26 पत्ता क्या हो गया, ब्लैक हो गया। देखिए आप भले कितना हो जानते हैं पहले से, लेकिन हम जो चीज़ें बताएंगे यहाँ पे कुछ न कुछ आप अलग ज़रूर सीखेंगे। छब्बीस, छब्बीस हो गया ब्लैक। सवाल जब बनाएंगे ना तो ये सब देखिएगा बहुत आसान हो जाएगा। क्लियर हुआ? दिमाग में बैठाइए, हुकुम, चिड़ी, पान, ईट, ये चार हिस्सों में बटा है, प्रत्येक पत्ते तेरह, इसके तेरह, इसके तेरह, इसके तेरह, इसके तेरह। समझ में आ गया? ठीक है। अब देखिए टोटल जो है सबसे जो बड़ा इसका डिवाइड होता है, छब्बीस पत्ते ब्लैक, छब्बीस पत्ते रेड होते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अगर जो इंग्लिश मीडियम के है, स्पेड्स, क्लब्स, हार्ट, डायमंड, ठीक है। हार्ट से तो कोई दिक्कत नहीं है, हार्ट जैसा शेप होता है। हुकुम जो है इसको बदल देंगे, ठीक है। चिड़ी जैसा मतलब तीन टाइप का होता है। ईटा जो है ईटे के शेप का ही होता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। डायमंड। अब देखिए इसमें होता क्या है, सवाल देखिए जब बनेगा ना तो आप समझ पाएंगे कि हम क्या कहना चाह रहे हैं और हम इतना यहाँ पे क्यों फोकस कर रहे हैं बार बार। कारण है, जब भी कोई चीज़ें हम बार बार कहें तो इसका मतलब उसका कुछ ना कुछ कारण है। समझ में आ रहा है? वीडियो पसंद आ रहा है, वीडियो लाइक करिए और साथ में सभी बच्चे कमेंट करें कि हाँ सर जो प्रायिकता पढ़ा रहे हैं, जो बेसिक से हमने शुरू किया है, ये मान के कि आपको इसके पहले नहीं पढ़े हैं, ठीक है। तो ये मान के जब पढ़ाएंगे तो बेहतर चीज़ें आप सीख पाएंगे और आप खुद भी ऐसा महसूस करेंगे, ठीक है। अब देखिए तेरह पत्ता में एक सबसे पहले देखिए इक्का होता है हर एक पत्ते का। मान लीजिए हम हुकुम की बात करें तो हुकुम का तेरह पत्ता होगा तो उसमें एक इक्का होगा, ठीक है। और इक्का जो है बहुत तगड़ी पत्ती होती है, ठीक है, कहने के लिए इक्का होता है। इसको एस बोलते हैं इंग्लिश में, एस, इसको बोलते हैं इक्का, ठीक है। इस पत्ती का भी इक्का होगा, इसका भी इक्का होगा, इसका भी इक्का होगा, इसका भी इक्का होगा। अगर देखा जाए तो चार इक्के होते हैं टोटल पत्तों में, ठीक है। बावन पत्तों में चार इक्का होगा, ठीक है। इसका भी होगा, इसका भी होगा, इस कलर का भी होगा, इसका भी होगा, ठीक है। चलिए, यानी पहले हम अगर हुकुम की बात करें तो एक इक्का हो गया, दो होता है, ठीक है, तीन होता है, आ, चार होता है, पाँच होता है, छः होता है, सात होता है, आठ होता है, नौ होता है, दस होता है, ठीक है। ये सब नंबर मेंशन रहते हैं। एस हमारा इक्का हो गया, one two three four five six seven eight nine ten, ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह नहीं होता है, ठीक है। इसके बाद आता है जो सबसे किंग, ठीक है, किंग यानी कि राजा, तो राजा होगा तो रानी भी होगी। क्वीन, ठीक है बच्चा, क्वीन यानी रानी। और इसके बाद आता है एक राजा रानी क्या हो गया, एक गुलाम भी आता है, ठीक है। क्या है भाई, आ, बेगम, गुलाम, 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 जैक, ठीक है, इसको बोलते हैं गुलाम, ठीक है। ये हो गया जैक, जे इंग्लिश में जैक, ठीक है। तो देखा जाए इक्का एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह पत्ते हर एक का होगा। चीड़ी का भी गुलाम होगा, रानी होंगी, राजा होंगे, ठीक है, दस नौ आठ सात इस सारे पत्ते होंगे। पान का भी क्या होगा, इक्का होगा दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है, किंग क्वीन और ये सब जैक, इसके भी होंगे। हर एक पत्ते का तेरह तेरह कॉम्बिनेशन रहेगा, ठीक है। हम जो चीज़ें बता रहे हैं समझ में आ रहा है, इसमें कोई दिक्कत परेशानी नहीं होना चाहिए, घबराइएगा मत, तीन चार दिन थोड़ा समय दीजिए, पूरे जीवन भर प्रायिकता कभी नहीं भूलेगा, ठीक है। इसके आगे कई चीज़ें हैं, अपोर्जी घटनाएं क्या होती हैं, अभी घटनाओं के बारे में बाद में डिस्कस करेंगे, पहले समझ लीजिए यहाँ पे। इसमें से फेस कार्ड बड़ा सवाल आता है, फेस कार्ड क्या होता है, कई बार पूछा गया है, ठीक है। फेस कार्ड इंग्लिश में बोलते हैं फेस कार्ड और हिंदी में फेस कार्ड बोलते हैं, ठीक है। फेस कार्ड ये क्या होता है, समझ रहे हैं? ऐसे कार्ड जिसपे कहीं चेहरे बने हो, जैसे राजा, रानी और गुलाम, इसके जो हैं ये चेहरे बने होते हैं, बाकी सब पे कोई चेहरा नहीं होता है, बस आठ है तो आठ, ठीक है, नौ है तो नौ, दस लिखा रहता है केवल। लेकिन फेस कार्ड क्या होते हैं, जिस पे चेहरे, किंग है तो किंग जैसा बना रहता है, राजा जैसा पूरा पहने हुए। तो हर एक हुकुम के भी तीन फेस कार्ड होंगे, चीड़ी के भी तीन फेस कार्ड होते हैं, पान के भी तीन फेस कार्ड होते हैं, ईंट के भी। तो अगर देखा जाए तो टोटल पत्ते जो फेस कार्ड होंगे, इसके तीन, इसके तीन, इसके तीन, इसके तीन, यानी टोटल बारह फेस कार्ड होंगे, ठीक है। ये जो राजा, रानी और गुलाम हैं ये सबके होंगे, ठीक है। हुकुम के भी राजा रानी गुलाम होंगे, चीड़ी पत्ती के भी राजा रानी गुलाम होंगे और पान के भी राजा रानी गुलाम, हर एक का। यानी जब भी फेस कार्ड की बात करें, दिमाग में बैठा लीजिएगा, फेस कार्ड की बात करें तो टोटल जो है हमारे, समझिएगा, टोटल फेस कार्ड, ठीक है, टोटल फेस कार्ड हो जाएंगे हमारे बारह। पूरे जीवन भर ना भूलेगा कभी, बता दे रहे हैं, प्रायिकता ऐसा पढ़ा देंगे। ज़्यादा लंबी लंबी क्लास नहीं लगाएंगे, ठीक है, परेशान होने की जरूरत नहीं, तैयारी आपकी सही चल रही है और क्यों नहीं चलेगी, डेली क्लासेस चल रही हैं, कुछ ना कुछ चीज़ें आपको मिलती ही रहती हैं और आपसे रिलेटेड ही रहता है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, सभी बच्चे कमेंट करके बताएं समझ में आ रहा है कि नहीं, सभी बच्चे। तो इसका हिसाब किताब हो गया, ठीक है, दिमाग में बैठा लीजिएगा, जब भी आपको डाउट हो तो उस ताश का पत्ता हम कल आपको दिखा देंगे। क्लियर हुआ? चलिए अब बात करते हैं पासे की, ठीक है, पासे की बात करते हैं।
चलिए बच्चा समझ लीजिए, घबराइएगा मत कि सर आपने शुरू नहीं किया। अगर हम डायरेक्ट तेरह दशमलव एक में आ जाते हैं और सीधे सवालों को हल करते हैं तो बहुत बच्चों को नहीं समझ में आता। मैं एक दावे के साथ कहता हूँ नहीं समझ में आएगा, लेकिन अगर ये सारी चीज़ें आप जान रहे हैं तो मैं ये भी कह सकता हूँ कि कोई भी सवाल आएगा आप कर ले जाएंगे, ठीक है। घबराइएगा मत। कंडीशनल प्रोबेबिलिटी पढ़ना है आपको, और साथ में जो हमारा इंडिपेंडेंट इवेंट है, स्वतंत्र घटनाएं और अस्वतंत्र घटनाएं जो हैं, ये सब है, बहुत आसान है, ठीक है। जरा पासे के बारे में बात करें, शकुनी मामा वाला जो पासा है, जो आप देखे होंगे महाभारत में, ठीक है, वहीं से है, लेकिन वैसा ही नहीं होता है। और अब तो लूडो वाला जी, लूडो वाला ही वही पासा तो है। लूडो आप कहाँ वैसे खेलते, पहले हम लोग गोटी भर के ऐसे गिराते थे, ठीक है, अब तो मोबाइल में आ गया है। और सबसे ज़्यादा लॉकडाउन में खेले जाने वाला गेम पबजी और लूडो। अगर हम एक पासा है बच्चा, ठीक है, एक पासे को हम उछालें, देखिएगा अभी सवाल कैसे बनेगा। अभी जो हमारा सैंपल स्पेस है वो चीज़ बनाना बहुत ज़रूरी है। अगर एक पासे को उछालें, सबको पता है कि एक side one two three four five six होता है। एक पासे को एक बार उछाला जा रहा है तो क्या-क्या संभावना होती है उसको इस सैंपल स्पेस द्वारा क्या रिप्रेजेंट, क्या-क्या आ सकता है, क्या-क्या आ सकता है भाई। वन आ सकता है, टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, फोर आ सकता है, फाइव आ सकता है, सिक्स आ सकता है। हमको पता ही नहीं है कि क्या आएगा, इसके परिणा-, परिमाण के बारे में, परिणाम के बारे में नहीं पता होता है। इसलिए क्या है, जो किसी पासे को उछालना एक रैंडम एक्सपेरिमेंट होगा, ठीक है। और क्योंकि सही बात है, हमको पता ही नहीं है कि क्या आएगा, आप कोई दावे के साथ नहीं कह सकता कि क्या आने वाला। और one two three four five six सबके आने की इक्वलिटी यानी समान है, कोई नहीं कह सकता है कि छः जरूर आएगा इस बार, ठीक है। वन के आने की भी संभावना उतना ही जितना टू के आने की, जितना टू के आने की उतना थ्री की, समझ में आया। तो इस तरह की घटनाओं को हम पढ़ेंगे इक्वली, इक्वली लाइक्ड, ठीक है, इक्वली लाइक्ड यानी समसंभावित घटनाएं। अभी बताएंगे कितने प्रकार की घटनाएं होती हैं। इक्वली लाइक्ड इवेंट, ठीक है, इक्वली लाइक्ड इवेंट, समसंभावित घटनाएं, ठीक है, डिस्कस करेंगे। और एक, ठीक है, लेकिन जब दो पासे को एक साथ उछाला जाए, दो चीज़ें होती हैं बच्चा, एक पासे को एक बार उछाला जाए या एक पासे को दो बार उछाला जाए, ठीक है। एक पासे को दो बार उछालने का मतलब होता है कि आप दो पासे को एक साथ उछाल दीजिए, एक के बात होता है, ठीक है। लगातार बोले जा रहे हैं ना, कोई हंसी मजाक नहीं, समझ लीजिए एक बार, उसके बाद तो सारी चीज़ें हैं ही, हम कहीं गए नहीं हैं, आपको बहुत अच्छे से तैयारी करवा के भेजेंगे बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। अब देखिए दो पासे को हम उछाल रहे हैं, देखिएगा ये तब हमारा जो सैंपल स्पेस है वो बनाना थोड़ा सा कठिन पड़ेगा, ठीक है। क्या क्या संभावनाएं आ सकती हैं, ठीक है। सैंपल स्पेस दो पासे उछाल रहे हैं, पहला और दूसरा, तो जो सैंपल स्पेस बनेगा बच्चा एस, क्या क्या चीज़ें आ सकती हैं दोनों पासों पर।
बनाइए। पहले क्या आ सकता है बच्चा? वन, दूसरे पे भी वन आ सकता है, संभावना है ना। चलिए, तो पहले पे वन, दूसरे पे वन, पहले पे वन हो सकता है, दूसरे पे टू हो सकता है, पहले पे वन, दूसरे पे थ्री, ठीक है, पहले पे वन, दूसरे पे चार आ सकता है, पहले पे वन, दूसरे पे पाँच, और पहले पे वन, दूसरे पे छः, ये संभावना है, ठीक है। देखिएगा कितना होगा, छत्तीस बनेंगे, टोटल सिक्स, इसमें टोटल सिक्स, थर्टी सिक्स क्या क्या है होंगे उसको देख लीजिए। अब क्या हो सकता है बच्चा, ठीक है, इसमें टू आ सकता है, पहले पे वन, पहले पे टू, दूसरे पे टू, पहले पे टू, दूसरे पे तीन, ठीक है, इस पे टू, इस पे फोर, ठीक है, इस पे टू और इस पे फाइव, क्लियर हुआ, इस पे टू और इस पे सिक्स। जब सिंपल स्पेस आप लिखेंगे वो भी आपके पास तरीका होना चाहिए सिस्टमेटिक वे में। एक इधर फिक्स कर दीजिए, इसकी जितनी सारी पॉसिबिलिटी है आने की वो आप लिख दीजिए। समझ में आया? अब देखिए, पहले पे तीन हो सकता है, दूसरे वाले पे वन आ सकता है, पहले पे तीन, दूसरे पे दो, पहले पे तीन, दूसरे पे तीन, ठीक है, पहले पे तीन, दूसरे पे चार, ठीक है, तीन को फिक्स कर दिए, ये पाँच और क्या आ सकता है, तीन छः, संभावना है। तो ये सारी जो पॉसिबिलिटी हैं क्या क्या आ सकता है उसी पॉसिबिलिटी को लिखते हैं और ये बनता है सिंपल स्पेस। इस घटना के ये जो एक्सपेरिमेंट हम कर रहे हैं, ये जो एक्सपेरिमेंट क्या है कि दो पासे को हम एक साथ उछाल रहे हैं। समझ में आ रहा है? कभी भी आप कहीं से भी पढ़े होंगे आपको ज़रूर यहाँ पे अंतर दिख रहा होगा। ताश के पत्तों वाला खेल दिमाग में बैठा लीजिएगा, कितने पत्ते हैं, कितने ब्लैक होते हैं, फेस कार्ड क्या होता है, सारी चीज़ें आप समझ लीजिए, ठीक है। ये अभी बता रहे हैं ताकि कल सवाल हम करें तो ये नहीं कि फिर वहाँ पे ताश के पत्ते के बारे में बताएं, सारी चीज़ें समझ लीजिए। अब क्या क्या हो सकता है बच्चा, चार हो सकता है, वन आएगा, चार हो सकता है, इस पर दो आएगा, चार तीन, ठीक है, बनाइए सभी लोग प्रैक्टिस करिए, चार, ठीक है, पाँच, ये सबसे सिस्टमेटिक है। क्लियर हुआ? कोई भी चीज़ देखिए इसमें मैच नहीं कर रहा है, सब डिफरेंट है। टू सिक्स आया कहीं पे तो कहीं दिख रहा है टू सिक्स, कोई भी एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट जो है रिपीट नहीं कर रहा है यहाँ पे। क्या आ सकता है, पहले पे पाँच, दूसरे पे वन, ठीक है, पहले पे पाँच, दूसरे पे दो आ सकता है। बनाइए मेरे साथ, ये कॉमा लगाइएगा, पाँच थ्री पाँच चार, ठीक है, पहले पे पाँच, दूसरे पे भी पाँच आ सकता है, सही बात है, पाँच छः आ सकता है। क्लियर हुआ? अब क्या आ सकता है, पहले पे छः, दूसरे पे वन आ सकता है। क्लियर हुआ? कॉमा छः कॉमा टू, छः कॉमा थ्री आ सकता है, छः फोर आ सकता है, छः फाइव आ सकता है और छः छः आ सकता है। यही संभावना इस ब्रैकेट लगा दीजिए।
तो अगर दो पासे एक साथ उछाले जाते हैं तो टोटल जो हमारे सैंपल स्पेस में जो हमारा बनेगा उसमें जो एलिमेंट होंगे, टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट, वो 36 होंगे, ठीक है, 36 टोटल। इसी को बाद में हम बोलेंगे ये अनुकूल परिस्थितियाँ क्या हैं, प्रतिकूल परिस्थितियाँ क्या हैं। यहाँ से सवाल जो बनता है कि आ, अभी हम प्रायिकता निकालेंगे। क्वेश्चन में बोल दिया कि वह प्रायिकता ज्ञात करिए जिसमें कि फर्स्ट फर्स्ट वाले हिस्से पे, यानी पहले वाले पासे पे चार से ज़्यादा संख्या आई हो, ठीक है, चार से ज़्यादा यानी पाँच हो और छः हो, ठीक है। तो पहले वाले स्थान पे कहाँ पे है पाँच, पाँच से चार से ज़्यादा, चार से ज़्यादा मतलब पाँच और छः, चार नहीं लेना है, यानी पहले वाले स्थान पे फाइव वन, पहले स्थान की बात हो रही है। देखिए ये होंगे, यानी टोटल जो हमारा अनुकूल स्थिति है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह, ठीक है। तो अभी जो हमारा, हम जो पूछ रहे हैं बारह बट्टा में यहाँ पे थर्टी सिक्स हो जाएगा, यानी वन बाई थ्री। हम जो बोल रहे हैं कि बताएंगे, बताएंगे, कोई घबराने वाली बात नहीं है। थर्टी सिक्स जो है हमारी अनुकूल टोटल जो हमारी परिस्थितियां हैं, क्या क्या चीज़ें आ सकती हैं, टोटल पॉसिबिलिटी वो हमेशा नीचे होता है। और क्या चीज़ हम पूछ रहे हैं, ठीक है, अनुकूल परिस्थितियाँ किस किस घटना का प्रायिकता निकाल रहे हैं, हम वो निकाल रहे हैं कि पहले वाले स्थान पे पाँच चार से ज़्यादा आने, ठीक है, पहले वाले आप उसकी प्रायिकता निकालिए जो पहले वाले पासे पे पाँच से ज़्यादा आए हो, तो चार से ज़्यादा, तो चार से ज़्यादा मतलब पाँच, तो पहले स्थान पे पाँच फाइव वन, दूसरे स्थान पे कुछ भी हो इससे नहीं मतलब है, पहले स्थान पे चार से ज़्यादा होना चाहिए, तो चार से ज़्यादा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, तो ये जो है अनुकूल स्थिति है जिस घटना की आप निकालना है। तो बारह बटा में छत्तीस, छत्तीस क्या है टोटल हमारे जो सिंपल स्पेस में कितने एलिमेंट है वो हमेशा नीचे रहता है, ठीक है। तो वन बाई थ्री चांसेस है इसके आने के कि पहले वाले स्थान पे, यानी पहले वाले फेस पे हमारा क्या है चार से ज़्यादा नंबर आए, उसकी प्रायिकता वन बाई थ्री। वो तो बाद में बात करेंगे, लेकिन अभी जो सैंपल स्पेस कैसे लिखा जाता है ये आपको समझ में आना चाहिए। एक पासे को उछाल रहे थे तो one two three four five six तक था, दो पासे को उछाले तो यहाँ आ गया। अब देखिए यहीं पे अगर तीन पासे को उछाल दे बच्चा, देखिएगा एकदम दिमाग झन्ना जाएगा आपका। तीन पासे को एक साथ उछाला जाना, अगर यहाँ पे पहले वाले पासे को एक पासे को उछाले थे, सैंपल स्पेस में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितने आ रहे थे छः, दो पासे को उछाले, ये अगर आप टोटल काउंट करेंगे तो टोटल हो जाएंगे थर्टी सिक्स, ठीक है। ये सारी चीज़ें आएंगी, सवाल जब हम करेंगे तो आएंगे। अगर आप तीन पासे को उछालेंगे तो टोटल जो संभावना, जो सैंपल स्पेस में एलिमेंट आएंगे, ठीक है, जो सैंपल स्पेस में एलिमेंट आएंगे वो दो सौ सोलह आएंगे, ठीक है। छः गुणते छः गुणते छः, टोटल दो सौ सोलह। और आप घर बैठ के बना भी सकते हैं टोटल। पहले पे वन आ सकता है, पहले पे वन, दूसरे पे वन, तीसरे पे वन, पहले पे वन, दूसरे पे वन, तो ऐसे चेंज कर देंगे। शुरू के दो फिक्स कर दीजिएगा, तीसरा बदलते जाइएगा, ठीक है। टोटल दो सौ सोलह एलिमेंट हमारे बनेंगे सैंपल स्पेस में, ठीक है। समझ में आ गया? चलिए बहुत बढ़िया। पासे वाला हो गया, ताश वाला हो गया, और क्या है, सिक्के वाला, ठीक है। अगर हम तीन सिक्के को एक साथ उछाल दें तो क्या क्या पॉसिबिलिटी होगी, जरा उसको बनाइए, ठीक है। उसके बाद सवाल को हल करते हैं। चलिए बच्चा, तीस मिनट तो हो गया। आप सोचे सोच ही रहे होंगे अरे सर सवाल शुरू नहीं किए। देखिए आज इस चीज़ें सीख लीजिए। सवाल आपको मैं बता रहा हूँ कि पूरे एक दिन में ही ख़त्म कर सकते हैं, इतना कोई इसमें बहुत बड़ा फार्मूला होता नहीं, आप सभी को पता है। बस जो चीज़ें हैं इसके वर्ड जो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अब तीन सिक्के को उछालें, यहीं से हम प्रायिकता शुरू कर दे रहे हैं। तीन सिक्के अलग अलग हैं, ठीक है, उसको उछालना है तो हमारा जो क्या क्या पॉसिबिलिटी है। कभी-कभी एक सिक्के को तीन बार उछालता है, ध्यान दीजिएगा, कभी-कभी एक सिक्के को तीन बार उछाला जाए या तीन सिक्के को एक साथ उछाला जाए तो हमारे जो रेंट सैंपल स्पेस तैयार होगा वो सेम होगा, ठीक है। अगर तीन सिक्के को एक साथ उछालना है बच्चा तो क्या क्या संभावना है, तीनों पे हेड आ सकता है, इसमें कोई कोई संभावना ही नहीं। पहले दूसरे पे हेड, यहाँ पे टेल, बनाइए सैंपल स्पेस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अभी हेड, ये टेल इस पे आ सकता है, हेड इस पे आ सकता है, कोई दिक्कत। टेल पहले वाले पे आ सकता है, दूसरे और तीसरे पे हेड हेड आ सकता है, समझ में आ गया। अब देखिए अब क्या है, पहले दूसरे पे देखिए, पहले पे हेड, दो, दोनों पे हमारा टेल हो सकता है, टेल टेल, ठीक है, समझिएगा यहाँ पे। और क्या है, यहाँ पे ये पहले वाले स्थान पे ये चीज़, और यहाँ पे टेल, यहाँ पे हेड, और क्या हो सकता है, तीनों पे टेल आ सकता है, ठीक है, टेल टेल टेल, पूछ और क्या बोलते हैं, सिर और पूछ बोलते हैं ना, हेड और टेल। अच्छा, इससे रिलेटेड एक सवाल बात थी आ, याद आ गया। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल आठ संभावना है। हाँ, हम जो बात बताने वाले थे, जब हम लोग छोटे थे जब खेलने जाते थे मैदान में क्रिकेट वगैरह, तो सिक्का तो अगर किसी के पास है तो ठीक है, नहीं होता तो क्या था कि कोई चीप उठा लेते थे, जैसे पत्थर पतला जो सपाट हो, तो चलिए बताना तो नहीं था, उसमें क्या था कोई थूक देता था पहले, तो ऐसे उड़ा देता था सिक्का, तो बोलते थे कि थूक वाला बिना थूक वाला, ऐसा मतलब कंधा टाइप का। फिर थोड़ा सा कुछ हम लोग सीखें तो उस पर सिंबल बनाने लगे, प्लस माइनस, ठीक है, तो प्लस वाला माइनस वाला ये सब। तो पहले ये भी था, ठीक है, सिक्का नहीं था तो यही चीज़ से काम चलता था। फिर बाद में कितने लोग तो चप्पल भी उड़ा लेते थे, किसकी बैटिंग पहले आएगी किसकी बाद में, तो ऐसा होता था। फिर बाद में थोड़ा सिस्टम आया और चेंज हुआ, तो ये पीछे हाथ करके कि हाँ इसको खड़ा कर दिए वन, इसका नाम टू, पीछे ऐसे हाथ दिखाता था कोई, और इसको ये इसका नाम रहेगा, इसका नाम रहेगा, ऐसे करके, ठीक है, किसकी बैटिंग पहले है उस सीक्वेंस में। तो सारी चीज़ें वहाँ पे भी एक तरह से देखा जाए तो प्रायिकता हम लोग शुरू से ही इस चीज़ को सीखते आ रहे हैं और हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा ये इवेंट्स, ये घटनाएं होती हैं प्रायिकता की, ठीक है। तो ये चीज़ है। अगर यहाँ से हम बोलें कि देखिएगा क्वेश्चन यहाँ से हम बना रहे हैं, हम पूछें कि पहले और दूसरे सिक्के पे हेड आने की संभावना क्या है, ठीक है, उसकी पॉसिबिलिटी निकालिए कि पहले और दूसरे स्थान पे हेड रहे। समझ में आ रहा है हम क्या कह रहे हैं? पहला सिक्का और दूसरे सिक्के पे क्या है, हेड आए, इसकी पॉसिबिलिटी क्या है। ये हमारा पहला सिक्का है, दूसरा और तीसरा, ठीक है। तो पहली बात कि टोटल स्थिति क्या है, टोटल यानी सिंपल स्पेस में कितने एलिमेंट है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। तो इसमें कुल परिस्थिति कितनी है भैया, कुल परिस्थिति हमेशा जो है किसी भी इवेंट्स का अगर हम प्रायिकता निकाल रहे हैं, ठीक है, हमारा क्या इवेंट है यहाँ पे हम निकालना चाह रहे हैं कि पहले और दूसरे स्थान पे हेड हेड रहे, तो उसकी जो प्रायिकता होगी, ठीक है, पी फॉर प्रायिकता, ई फॉर इवेंट, किस इवेंट की बात कर रहे हैं, किस घटना की बात कर रहे हैं, इसका हर एक एलिमेंट एक घटना है को रिप्रेजेंट करता है, जो अवयव है, ठीक है। और हम क्या निकालना चाह रहे हैं तो होता है कुल, कुल अनुकूल परिस्थिति। यहाँ पे पहले नीचे कुल परिस्थिति क्या है, ठीक है, कुल परिस्थिति, परिस्थिति इसको देखिएगा, और ये कुल अनुकूल परिस्थिति, अनुकूल, अनुकूल परिस्थिति फेवरेबल, ये टोटल पॉसिबिलिटी क्या है और इसमें जो फेवरेबल कंडीशन है जो हम निकालना चाह रहे हैं उसकी टोटल परिस्थिति, ठीक है, ये चीज़ इसको समझ लीजिएगा, अभी बहुत जानते हैं आप पहले से। कुल अनुकूल परिस्थिति क्या है बच्चा, जो चीज़ हम पूछ रहे हैं, अनुकूल, ध्यान दीजिएगा, तो पहले दूसरे स्थान पे है, तीसरे पे आ रहा, आ, तीसरे पे भी आ गया तो कोई दिक्कत नहीं, पहले दूसरे पे है ना, ठीक है। तो टोटल तो पहले यहाँ पे देखिए आठ है, क्लियर हुआ। और हम जो जो चीज़ पूछ रहे हैं, पहले और दूसरे स्थान पे हेड है कि नहीं यहाँ पे, भाई अब किसी ने कह दिया कि सर तीसरे स्थान पे भी हेड है, इसको भी लेंगे क्या? तीसरे स्थान पे क्या है उसे नहीं मतलब है, हमको जो पूछ रहा है कि पहले दूसरे स्थान पे हेड है कि नहीं, तो एक हुआ पहले दूसरे स्थान पे हेड है, दो हुआ, ठीक है, और कहीं पे भी नहीं है, और कहीं पे भी नहीं है पहले दूसरे स्थान पे हेड, ठीक है। यानी कि पहले और दूसरे सिक्के पे जो हेड आने की संभावना है, ये कुल अनुकूल परिस्थिति है वो टू है, यानी कि अगर देखा जाए भाग दे दें तो वन बाई फोर। और प्रायिकता से कभी अगर आपको परसेंटेज में जाना है बच्चा, तुरंत हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी ट्वेंटी फाइव परसेंट चांस है, ठीक है, ट्वेंटी फाइव परसेंट चांस है कि पहले सिक्के और दूसरे सिक्के पे हेड हेड आए, ठीक है, एक साथ हेड आए, एक साथ हेड आए, ये भी समझिएगा, हेड हेड आए, ठीक है, समझ में आ गया, इसमें कोई दिक्कत परेशानी नहीं। अगर इसी में हम पूछ दें कि तीनों पर हेड आने की संभावना क्या है, तीनों पर हेड आने की संभावना, तो क्या है, तीनों पे हेड आने की संभावना, इसके प्रोबेबिलिटी ऑफ ई डैश कर दीजिए, ई चाहे कुछ भी करिए, इसको ई वन कर दीजिए, ई टू कर दीजिए, तीनों पे हेड आने की संभावना एक है, टोटल नीचे क्या रहेगा आठ, one by eight. Sample space में जितने सारे एलिमेंट हैं वो हमेशा डिवाइडेड रहेगा नीचे, ठीक है। तीनों पे टेल आ जाए इसकी संभावना क्या है वन बाई, इसको परसेंटेज में अगर कन्वर्ट करेंगे हंड्रेड से अब भाग दीजिए, मल्टीप्लाई कर देंगे तो चार से भाग देंगे तो चार दूना के आठ, चार से भाग देंगे पच्चीस, पच्चीस बटा में दो बारह दशमलव पाँच परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, साढ़े बारह परसेंट चांस है कि हमारा क्या है तीनों पे हेड आ जाए, ठीक है। तो यहाँ से हमारी प्रायिकता भी डिसाइड हो गई, किसी भी घटना के कैसे प्रायिकता निकालते हैं, कुल परिस्थिति क्या है, टोटल पॉसिबिलिटी क्या है, ठीक है, वो हमेशा नीचे रहेगा और जो चीज़ पूछ रहा है वो चीज़ हमारा ऊपर रहेगा, अंश में रहेगा, यही है, कोई बहुत बड़ा फार्मूला नहीं है। समझ में आ गया, यहाँ से कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए आइए कुछ क्वेश्चन करते हैं, यहाँ से कुछ क्वेश्चन करते हैं। चलिए बच्चा, यहाँ पे एक दो इवेंट्स के बारे में, वैसे इवेंट्स बहुत ढेर सारे हो सकते हैं, ढेर टाइप्स, उससे ज़्यादा नहीं पढ़ना है। आपके जो बुक में पढ़ना है ट्वेल्थ क्लास में, वो जो मोस्टली इसी के बारे में सीखना है कि परस्पर अपवर्जी घटनाएं क्या होती हैं, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स क्या होते हैं, कैसे हम पता करेंगे कि ये दो घटनाएं परस्पर अपवर्जी हैं, और कैसे स्वतंत्र घटनाएं क्या होती हैं, इंडिपेंडेंट इवेंट्स। इंडिपेंडेंट ये तो नाम से ही पता चल रहा है, अगर घर में दो लोग स्वतंत्र हैं तो कोई कुछ भी करे एक दूसरे से क्या मतलब होता है, मोटी मोटा ये। लेकिन सबसे बड़ी समस्या है कि ये परस्पर अपवर्जी घटना है।
ऐसी दो घटनाएं जो कि एक, एक के घटित होने का इफेक्ट दूसरे पे पड़े, यानी जब भी एक घटनाएं हो तो उसका सीधे इफेक्ट दूसरे पे पड़े, यानी कि हम दूसरे शब्दों में कहें, इसको हम एग्जाम्पल समझिए। परस्पर अपवर्जी घटनाएं हैं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, कई बार आ, जैसे जैसे हम सवाल हल करेंगे वहाँ पे आएगा। परस्पर अपवर्जी घटनाएं क्या होती हैं, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, कि जैसे हम बात करें कि नौकरी के लिए एक पद है, ठीक है, एक पद है, मान लीजिए स्कूल में ही गए, प्रिंसिपल का पद है, इस प्रिंसिपल के पद के लिए दो लोग चले गए, ठीक है, एक मान लीजिए मैन चली गई, एक वोमेन, ठीक है, दो लोग चले गए, क्लियर हुआ इंटरव्यू के लिए। अब देखिए अब क्या होगा, अगर आदमी सेलेक्ट किया जाता है, मैन, अगर यहाँ पे कोई आदमी सेलेक्ट किया जाता है उस प्रिंसिपल के पद के लिए, इसका मतलब वोमेन नहीं होंगे, ठीक है, इन इन महिला को नहीं सिलेक्ट किया जाएगा। अगर महिला को सिलेक्ट किया किया जाता है तो पुरुष को नहीं सिलेक्ट किया जा रहा है, यानी कि एक का सिलेक्शन का होना सीधे दूसरे पे इफेक्ट डाल रहा है। अगर वोमेन सेलेक्ट की जा रही है तो आदमी नहीं, आदमी सेलेक्ट किया जा रहा है तो और महिला नहीं, यानी कि एक का होना दूसरे पे इफेक्ट डाल रहा है, ठीक है। अगर यहाँ पे दो पद होता और दो लोग जाते हैं तब ये घटनाएं परस्पर स्वतंत्र हो जाती हैं, ठीक है। देखिए सवाल यहीं से आपको क्लियर हो गया, यानी कि आदमी चुन, ये अगर मेन आदमी चुना जा रहा है, इसका मतलब ये भी हो जाएंगे, इसका कोई मतलब फ़र्क नहीं पड़ेगा एक दूसरे को, क्योंकि दो पद है, दो लोग गए हैं, तो यहाँ पे ये घटनाएं स्वतंत्र हो जाएंगी। लेकिन एक ही पद है तो ये घटनाएं परस्पर अपवर्जी हो जाएंगी, ठीक है, यानी एक का सिलेक्शन का होना सीधे इफेक्ट डालेगा दूसरे पर। उसी तरह से थोड़ा आसान भाषा में समझ लें कि अगर हम सिक्के को उछालते हैं, एक सिक्के को उछालें तो हेड आएगा तो टेल नहीं आएगा, ठीक है, दोनों चीज़ें कभी नहीं एक साथ हो सकती। हेड का आना यानी ये डिसाइड करेगा कि टेल नहीं आएगा, टेल अगर आ गया तो हेड नहीं आएगा, यानी एक का इफेक्ट दूसरे पे पड़ रहा है। समझ में आ रहा है हम क्या कहना चाह रहे हैं? तो इस तरह की घटनाएं परस्पर अपवर्जी होती हैं जब दो या दो से अधिक घटनाएं घटनाएं इस तरह से हों कि एक का इफेक्ट दूसरे पे पड़े, तो इस तरह की घटनाओं को हम बोलते हैं परस्पर अपवर्जी। अब देखिए स्वतंत्र घटनाएं, ठीक है, इंडिपेंडेंट इवेंट, और कैसे हम पता करेंगे, एक क्वेश्चन हम करेंगे अभी तो समझ में आ जाएगा म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट क्या होता है। स्वतंत्र घटनाएं क्या होती हैं बच्चा, कि ऐसी घटनाएं जिसका इफेक्ट दूसरे पे ना पड़े, एक के घटित होने से दूसरे पे कोई इफेक्ट ना पड़े। सवाल हैं आपके बुक में है इससे रिलेटेड सवाल, तभी हम बता रहे हैं, ठीक है, ऐसा नहीं कि हम अनावश्यक बता रहे हैं, हम टू द पॉइंट जो लेके चल रहे हैं। आज बेसिक क्लास है, ठीक है, प्रायिकता की। कल से हम लोग बहुत अच्छे से सीखेंगे सवालों को। आ, सह प्रतिबंध, ठीक है, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी अभी निकालेंगे। सप्रतिबंध प्रायिकता कि सप्रतिबंध प्रायिकता क्या होता है कि इसमें होता है कि अगर ये चीज़ होगा तभी ये वाली घटना होगी, ठीक है। तो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी होती है कि अगर ऐसा होगा तभी ये वाला होगा। होता नहीं कि अगर धोनी टिक गया, अगर धोनी टिक गए तो इंडिया की जीत पक्की है, अगर आउट हुए तो हार जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। तो यानी ये चीज़ होगा तभी दूसरा वाला चीज़ें हमारे में, तो यहाँ पे कंडीशनल प्रोबेबिलिटी होती है। ये यही चीज़ हमें निकालना है और उसका बहुत आसान फार्मूला होता है ई बाई एफ, ठीक है, और यहाँ पे इंटरसेक्शन एफ, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे हो जाता है पी एफ। क्लियर हुआ? एक छोटा सा बहुत फार्मूला, इससे बहुत ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं, एक नंबर, दो नंबर, पाँच नंबर के, ठीक है। ये प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट सी, यदि हमारे जो घटना एफ है वो हो, इसके होने के बाद इसकी घटना निकालना, यानी यहाँ पे कंडीशनल प्रोबेबिलिटी है, यहाँ पे ये घटना होगी तभी ए का होना है, ठीक है, समझ में आ रहा है। होता है जैसे होता है ना कि देखिए ये कंडीशनल प्रोबेबिलिटी हम लोग पहले से किसी बच्चे को आप घर पे हों, किसी बच्चे को भेजेंगे जाओ बेटा जाओ दुकान से मसाला लेते आओ, आलू लेते आओ, सब्जी लेते आओ, छोटे बच्चों को, या मान लीजिए साबुन लेते आओ, आप नहाने जा रहे हैं अचानक पता चला साबुन है, किसी छोटे बच्चे को भेजें वो जाएगा नहीं जब तक उसको आप लालच न दें। अच्छा जाओ एक रुपया लो, चॉकलेट ले लेना, ठीक है, टॉफ़ी ले लेना। अगर आप उसे टॉफ़ी का लालच देंगे तभी वो जाएगा। यानी कि यहाँ पे बच्चा ने भी कंडीशन लगा दिया कि मुझे एक रुपया एक्स्ट्रा मिलेगा तभी हम ये, ये काम करेंगे। तो यहाँ की स्थिति को हम लोग कंडीशनल प्रोबेबिलिटी करेंगे और ये फार्मूला बहुत आसान है, इससे सवाल बहुत बनेंगे, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी जिसको बोलते हैं, ठीक है। स्वतंत्र घटनाएं क्या है बच्चा? स्वतंत्र घटनाएं क्या है कि अगर हम आ, दो पासे को उछालें एक साथ, तो पहले पे हो सकता है वन आ जाए, दूसरे पे टू आ जाए, पहले पे टू आए दूसरे पे पाँच। तो अगर दो पासे को एक साथ उछालते हैं तो पहले पे जो भी आए उसका इफेक्ट दूसरे पे ना पड़ेगा, दूसरा वाला इंडिपेंडेंट है उस पर कुछ भी आ सकता है। ऐसा नहीं कि अगर पहले दो, दो आ गया तो दूसरे पे दो नहीं आएगा, दूसरे पे भी दो आ सकता है। यानी दो पासे को एक साथ उछालें तो दोनों पे कुछ भी आ सकता है, ये इंडिपेंडेंट है, ठीक है। एक पर कुछ नंबर आए और दूसरे पे कुछ आए, वो एक दूसरे से इफेक्ट नहीं डालते हैं, समझ में आ रहा है। यानी दो पासे को उछालना एक साथ और जो भी सारी घटनाएं होंगी वो पर इंडिपेंडेंट होंगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि एक का इफेक्ट दूसरे पे पड़ेगा ही नहीं। क्या चीज़ आ रहा है, समझ में आ रहा है? चलिए बहुत बढ़िया।
ये छोटे छोटे एग्जाम्पल हैं जो हम अपने दैनिक जीवन में इसका यूज़ करते हैं। आइए कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं छोटे मोटे, बहुत ही इजी क्वेश्चन और प्रायिकता के सवाल आपके आ, जब कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम या कहीं भी देने जाएंगे, इसमें फार्मूले होते नहीं हैं, बहुत बेसिक चीज़ें होती हैं। प्रायिकताओं का कब गुणनफल, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं अभी हमें करना और बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, आइए कुछ क्वेश्चन करते हैं, उसके बाद हम बातों को आगे बढ़ाते हैं। चलिए बच्चा एक क्वेश्चन करते हैं, जो लीप ईयर वाला क्वेश्चन है ना, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया बोर्ड एग्जाम में, और आप कहीं भी आगे जब कॉम्पिटिटिव एग्जाम देंगे तो वहाँ पे क्वेश्चन बनता है लीप ईयर से। लीप ईयर की खासियत क्या होती है, देखिए यहाँ से सवाल क्या बनता है, क्वेश्चन आप देख लीजिए, क्वेश्चन आपके सामने रहा, ये इजी क्वेश्चन है। कह रहा है यदि किसी लीप वर्ष को यादृच्छिक एट रैंडम चुन लिया जाए तो उस वर्ष में तिरपन रविवार होने की क्या प्रायिकता है। ठीक है, ये समझिएगा। लीप ईयर में ख़ास बात ये होती है कि उसमें तीन सौ पैंसठ यानी कि जो है तीन सौ छाछठ को अगर हम सात से भाग दें तो सात पाँच पैंतीस, ठीक है, तीन सौ छाछठ दिन होते हैं, तीन सौ पैंसठ नहीं होता है, तीन सौ छाछठ दिन। सात पाँच पैंतीस, क्लियर हुआ, सात पाँच पैंतीस, यहाँ पे बचा एक, सोलह, सात दुना के चौदह, यानी बावन सप्ताह। देखिए अगर हम तीन सौ छाछठ को सात से भाग दें, ठीक है, सात पाँच पैंतीस, समझिएगा, यहाँ पे एक बचा, सात दुना के चौदह, यहाँ पे ये जो दो दिन बच रहा है ना बच्चा, देखिए इसमें क्या बोला है कि तिरपन रविवार होने की प्रायिकता क्या है। ठीक है, अगर कोई लीप ईयर एट रैंडम चूज कर लिया जाए तो उसमें तिरपन रविवार होने की प्रायिकता क्या होगी। देखिए तीन सौ पैंसठ, तीन सौ पैंसठ दिन वाला जो लीप लीप ईयर खासियत ये होती है कि तीन सौ छियासठ दिन और साथ में कुछ और इसमें इंक्लूड हो जाता है, यानी बावन सप्ताह तो पूरा होता है, लेकिन ये दो दिन और एक्स्ट्रा होता है। लीप ईयर की खासियत ये होती है। ठीक है, बावन सप्ताह तो होता ही होता है, चाहे लीप ईयर हो चाहे कोई ईयर हो, लेकिन लीप ईयर की खासियत है कि इसमें दो दिन एक्स्ट्रा हो जाता है। ठीक है, और ये दो दिन ही डिसाइड करेगा। अब ये दो दिन क्या क्या हो सकता है, समझिएगा। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन हट गया है। अब ये दो दिन की पॉसिबिलिटी क्या क्या है, ठीक है, इसको बनाइए, सैंपल स्पेस बनाइए, ये दोनों दिन क्या हो सकते हैं, समझ में आ रहा है। दोनों दिन देखिए बावन सप्ताह तो हो गए, लेकिन तिरपन सप्ताह होने का मतलब है कि उसमें से या तो हो सकता है, देखिए क्या क्या होगा, सोमवार और मंगलवार हो सकते हैं। देखिएगा आ, सोमवार मंगलवार हो सकता है ये दोनों दिन, सोमवार, ठीक है, या मंगलवार। मेरी बात समझ में आ रही है? मंगलवार हो सकता है, जब भी होगा तो सीक्वेंस से ही होगा। बुधवार हो सकता है, ठीक है, ये दो दिन क्या हो सकते हैं, बुधवार बृहस्पतिवार हो सकता है। क्लियर हुआ? हमको नहीं पता है कि ये दोनों दिन क्या है, ठीक है। या क्या हो, क्या हो सकता है बच्चा, शुक्रवार, ठीक है, शुक्रवार हो सकता है और शनिवार हो सकता है। ये जो दो दिन एक्स्ट्रा निकल रहा है हमको पता ही नहीं कि क्या है, पता ही नहीं क्या है, तो उसकी सारी पॉसिबिलिटी लिख रहे हैं और जो पॉसिबिलिटी को लिखते हैं यही हमारा क्या होता है, ये सोमवार मंगलवार बुधवार बृहस्पतिवार हो सकता है, शुक्रवार शनिवार हो सकता है, ठीक है। या, या क्या हो सकता है, शनिवार रविवार हो सकता है, देखिएगा पॉसिबिलिटी। या क्या हो सकता है, रविवार रविवार या सोमवार हो सकता है, ठीक है। उसके बाद आगे जाएंगे तो रिपीट करेगा, फिर से सोमवार मंगलवार। भाई दिन अगर दो बचे होंगे तो सीक्वेंस से ही तो होगा। अगर सोमवार है तो अगला दिन मंगलवार ही होगा, दो दिन जो एक्स्ट्रा बचा है। अगर पहला सोमवार है तो अगला, अगले, अगला रविवार थोड़ा होगा, जो दिन बचेगा वो तो सीक्वेंस से ही रहेगा। ये, ये पॉसिबिलिटी है। अब बताइए वो तिरपन सप्ताह हो जाए, यानी सप्ताह होने तिरपन रविवार, देखिए ये बावन रविवार तो हो गया है, ठीक है, बावन रविवार तो फिक्स है, लेकिन वो तिरपन रविवार हो जाए उस लीप ईयर में, इसकी पॉसिबिलिटी क्या है? तो इसकी पॉसिबिलिटी देखा, टोटल देखा जाए एक दो तीन चार यहाँ पे, ठीक है। चलिए इसको देखिए, इसको करिए क्या हो रहा है। इसमें रविवार कहाँ पे है, ठीक है, इसमें रविवार कहाँ कहाँ पर है, देखा जाए शनिवार रविवार, इसमें रविवार है, अगर शनिवार रविवार पड़ गया तब भी एक रविवार पड़ गया, रविवार पड़ जाए सोमवार पड़ जाए तब भी यहाँ पे हो जाए, ठीक है। इसको देखिए, इसको देखिए, हम थोड़ा पानी पी लेते हैं, गला सूख रहा है मेरा। बच्चा यहाँ पे थोड़ा सा, थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है। अगर सोमवार मंगलवार है, अगला मंगलवार बुधवार होगा ना, एक इसमें और बढ़ा लीजिए, ठीक है, इसी में बढ़ा लीजिए, अगला एक और होगा मंगलवार और क्या है बुधवार हो सकता है, ये तो हम भूल ही गए, ठीक है, मंगलवार बुधवार। अगर यहाँ पे बुधवार बृहस्पतिवार है तो अगला बृहस्पतिवार शुक्रवार भी तो हो सकता है, ये भूल ही गए हैं, बृहस्पतिवार शुक्रवार, ठीक है, बृहस्पतिवार शुक्रवार।
अगर टोटल देखा जाए तो टोटल देखा जाए तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात संभावना है टोटल, ठीक है। सात दिन होने का है कि वो सोमवार मंगलवार हो सकता है, मंगलवार बुधवार हो सकता है, बुधवार बृहस्पतिवार हो सकता है, बृहस्पतिवार शुक्रवार हो सकता है, शुक्रवार शनिवार, शनिवार रविवार, रविवार सोमवार। टोटल हमारी संभावना जो है सात है, सात पेयर बन सकता है। उस सात पेयर में रविवार कहाँ कहाँ पर है, तो वो है शनिवार रविवार या रविवार सोमवार। तो टोटल जो हमारी पॉसिबिलिटी है कि वह लीप ईयर तिरपन रविवार कंटेन हो जाए, कंटेन करे या तिरपन रविवार का हो जाए वह लीप ईयर, इसकी पॉसिबिलिटी है टू बाई सेवन। देख लीजिए, यानी टू हमारा कहाँ कहाँ पे रविवार आ रहा है, दो हिस्सों में आ रहा है। टोटल कितना है सात, यानी टू बाई सेवन। अगर इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करें, अगर परसेंटेज में आपको समझना है कि कितना परसेंटेज चांस है कि वह लीप ईयर तिर उस लीप ईयर में तिरपन रविवार हो जाए, बावन तो होगा ही होगा। तिरपन रविवार अगर वो सोमवार मंगलवार पड़ जाएगा तो ये रविवार तो आया नहीं, तो बावन रविवार रहेगा। बुधवार बृहस्पतिवार आ गया तो रविवार है नहीं इसमें, तो यहाँ पे रविवार कहाँ पे है, दो जगहों पे है, टू, टोटल कितना है seven, two by seven problem. यानी कि उस लीप ईयर में तिरपन रविवार हो जाए, इसकी प्रायिकता टू बाई सेवन है। इसको अगर कन्वर्ट किया जाए परसेंटेज में, सात एक सात, तीन बच्चा सात चौको अट्ठाईस, सात दूना लगभग लगभग अट्ठाईस दशमलव चार, या मोटी मोटा समझिए कि ट्वेंटी नाइन परसेंट चांस है कि हमारा क्या है, ट्वेंटी नाइन परसेंट चांस है कि वह लीप ईयर में तिरपन रविवार हो जाए। देखिए प्रायिकता में कोई बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन है नहीं, हमें उसके वर्ड को समझना है, वर्ड को समझ के चीज़ें लिखनी है, ठीक है। समझ में आया? कुछ क्वेश्चन और देखिए, एक क्वेश्चन और देखिए, उसके बाद सारी चीज़ें हम लोग कल करेंगे। नहीं रहने देते हैं, ऑलरेडी बहुत लेंदी क्लास हो गया है, तिरपन मिनट का क्लास हो चुका है। I hope हमने जो आज होता है ना कि किसी काम को करने के लिए पहले भूमिका बनाते हैं, चूँकि प्रायिकता बहुत बच्चे ने पढ़ा होगा, बहुत बच्चे नहीं पढ़े होंगे, तो उस चीज़ को समझने के लिए हमने बिल्कुल बेसिक से बताया। प्रायिकता का गुणनफल, कब प्रायिकताओं को जोड़ते हैं, कब प्रायिकताओं को गुणन गुणा करते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग कल सीखेंगे। कंडीशनल प्रोबेबिलिटी हमारा जो तेरह दशमलव एक से शुरू होगा, ठीक है, तो बहुत अच्छे से समझ लेंगे, कोई दिक्कत है नहीं। क्लियर हुआ? दो, दो सेट का इंटर यूनियन कैसे करते हैं, इंटरसेक्शन कैसे करते हैं, ये सीख लीजिएगा। ए माइनस बी का क्या मतलब होता है, ए में से बी को घटाते हैं, ये सब सारी चीज़ें हम बताएंगे। अगर ये मान के हम चलें कि सारी चीज़ें आ रही हैं तब तो ठीक है, हम वही हैं, कुछ चीज़ें आएंगी कुछ चीज़ें नहीं आएंगी, ठीक है। अगर और भी चीज़ें, ये सेट थ्योरी का है, union intersection A minus B करें या बी माइनस ए करें, क्लियर है। और प्रोबेबिलिटी से रिलेटेड और चीज़ें हैं जो हम लोग कल डिस्कस कर लेंगे। किसी भी इवेंट्स की प्रोबेबिलिटी जो है मिनिमम जीरो और मैक्सिमम वन होती है, ठीक है। ये चीज़ जीरो से वन के बीच में ही प्रोबेबिलिटी हमेशा लाई करती है, क्लियर है, ये बातें हैं। मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी वन, मिनिमम जीरो, इसी के बीच में one by two, two by three इसी टाइप का रहती है किसी भी इवेंट्स की प्रोबेबिलिटी, ठीक है। ये इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। अगर किसी भी घटना की प्रायिकता, प्रायिकता पीई है बच्चा, ठीक है, किसी भी घटना के घटित होने की प्रायिकता को हम पीई से रिप्रेजेंट करें तो उस घटना के न घटित होने की प्रायिकता को हम वन माइनस पी से रिप्रेजेंट करेंगे और इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे पीई डैश, ठीक है। किसी भी घटना के घटित होने की प्रायिकता पीई से रिप्रेजेंट होता है तो उस घटना के घटित न होने की प्रायिकता को पीई डैश से और वन में से हम घटा देते हैं उस घटना के घटित होने की प्रायिकता से, तो उस घटना के न घटित होने की प्रायिकता कि वह घटना न हो उसकी प्रायिकता निकल आ जा, आ जाती है। ये भी बहुत बेसिक बातें हैं, आप अगर भूल गए होंगे तो मैंने यहाँ पे बता दिया है। बहुत लगातार हम बोले जा रहे हैं, ठीक है। चीज़ें ऐसी थी जो बताना बहुत ज़रूरी था और इस चीज़ का भी यूज़ हम करेंगे, ठीक है। कभी-कभी तो पूछता है कि न वाला पूछता है कि ये, ये, ये घटनाएं न हो इसकी प्रायिकता ज्ञात करिए, ठीक है। सवाल कैसे पूछता है उसको हम हैंडल करेंगे। सिंपल स्पेस कैसे तैयार करते हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो पसंद आया हो आज का प्लीज़ लाइक करिएगा। 2000 से ज़्यादा लाइक चाहिए आज के वीडियो में, 2000 से ज़्यादा लाइक, ठीक है। कल, कल का भी सेशन तीन चार दिन में आप प्रायिकता खत्म हो जाएगा। तेरह दशमलव एक, तेरह दशमलव दो और तेरह दशमलव तीन ही पढ़ना है, ठीक है। बहुत अच्छे समझ में आएगा, एक एक सवाल क्लियर कर देंगे। पूरे जीवन में कभी भूल जाए प्रायिकता तो फिर कहिएगा हमसे, ठीक है। बशर्ते आज जो चीज़ें बताए हैं ताश में क्या क्या चीज़ें होती हैं उसको एक बार लिख लीजिएगा कॉपी पे, दिमाग में रखिएगा, वो क्वेश्चन करते करते हो जाएगा, ठीक है। तो आज का सेशन कैसा रहा, आपको चीज़ें समझ में आई हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करके बताइए कि हाँ सर हमने जो प्रायिकता में हमें पता है कि हमने तेरह दशमलव एक के सवाल नहीं कराए हैं, ठीक है, और आपको इसमें उसी की ज़रूरत है। समय है कर लेंगे, अभी टाइम टेबल नहीं आया है, टाइम टेबल जैसे आएगा तब तक हम प्रायिकता ख़त्म कर देंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही मेरे प्यारे बच्चों, कल मिलते हैं इसी जोश जुनून के साथ। और प्लेलिस्ट ऑलरेडी बन चुकी है, चौवालीस नंबर का अलग अवकलन समाकलन का जाके देखिए, और छप्पन नंबर के जो बाकी शेष चैप्टर हैं उसको बना दिया गया है। बहुत बच्चे कल कमेंट किए कि सर अवकल समीकरण बना दीजिए, मैक्सिमा मिनिमा का सवाल नहीं आ रहा है, जाके देखिए, जाके प्लेलिस्ट चेक करिए, एकदम जो जो आप बोल रहे हैं वो सब कुछ कराए हुए हैं, ठीक है। टेजेंट स्पर्श रेखा विलंब रेखा का सवाल हमने कराया, डेली आपको कुछ न कुछ मिल रहा है, ठीक है। समाकलन के अनुप्रयोग से हमने सवाल खूब कराए हैं, अवकल समीकरण, ठीक है, निश्चित समाकलन, थ्री डी के भी लेक्चर बने हुए हैं, ठीक है। हर एक चैप्टर, अभी वेक्टर अलजेब्रा मैंने रिवाइज कराया है, ठीक है, बहुत अच्छे से सवाल कम से कम पंद्रह बीस करा दिए, उतने में से आता ही है। तो आज के लिए बस इतना ही मेरे प्यारे बच्चों, कल मिलते हैं इसी जोश जुनून के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।